दोस्तों, क्या होगा अगर हम दो हज़ार बीस में बने हेलमेट और सन उन्नीस सौ अड़सठ में बने हेलमेट को hydraulic press के नीचे रख देंगे? और यह तो हम सभी जानते हैं कि hydraulic press कितना ज्यादा पावरफुल होता है, और आपने तो ये कहावत तो जरूर सुनी होगी कि ओल्ड is gold. लेकिन नए और पुराने हेलमेट में से कौन सा हेलमेट hydraulic press के नीचे टिक पाएगा, चलिए देखते हैं। सबसे पहले दो हज़ार बीस में बने हेलमेट को hydraulic press के नीचे रखते हैं। जैसे ही hydraulic press का वजन इस नए हेलमेट पर पड़ता है तो लगभग तीन टन का वजन पड़ते ही ये हेलमेट पूरी तरह से पिचक जाता है। चलिए अब उन्नीस सौ अड़सठ में बने हेलमेट को hydraulic press के नीचे रखते हैं। उससे पहले आप जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर ले। और दोस्तों, इस पुराने हेलमेट को तोड़ने के लिए तो hydraulic press को भी दस टन तक का वजन लगाना पड़ा।